आज कोजागिरी पूर्णिमा है, जिसे शरद पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस पूर्णिमा का एक खास महत्व है, साथ ही साथ आयुर्वेद में भी इसके लिए खास जगह है। इस समय यानी इस वक्त जब हम खीर बनाते हैं, वो खाने के हमारे शरीर को कई अनगिनत फ़ायदे हैं। और ये खीर किस तरीके से बनाई जाती है उसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ऐसा कहा जाता है कि शरद पूर्णिमा को यानी कोजागिरी पूर्णिमा को पूर्ण कला से चंद्र जो है वो परिपूर्ण होता है, इसीलिए उसकी जो पॉजिटिव व्यूज़ होती है वो बहुत बढ़िया होती है। और इसी पॉजिटिव व्यूज़ से हर तरफ पॉजिटिव यानी अच्छा, सुखमय, शांतकर वातावरण होता है। कोजागिरी पूर्णिमा को खीर खाने का हमारे यहाँ पर एक रिवाज है, इसका आयुर्वेदिक एक महत्व भी है। कोजागिरी पूर्णिमा को जो खीर बनाई जाती है दूध और चावल से, उससे हमारे शरीर पर कई अनगिनत लाभ होते हैं। ऐसी मान्यता है कि चंद्रमा का इस दिन चंद्रमा से जुड़ी हुई चीज़ों पर ज़्यादा प्रभाव होता है, इसीलिए यह आज के दिन दूध का सेवन किया जाता है। दूध चंद्रमा के साथ जुड़ा होने के कारण इसके जो औषधि गुण हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं। इस दूध को बनाकर चंद्रमा के प्रकाश में रखा जाता है, जिससे इसके जो गुण हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं। जिन लोगों को स्किन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, वो अगर इस शरद पूर्णिमा को चंद्रमा की शीतल छाया में बैठ जाए तो उनके स्किन प्रॉब्लम कुछ हद तक कम हो सकते हैं। साथ ही पूरी रात चंद्रमा की छाया में रखी हुई ये खीर या फिर दूध सुबह ग्रहण करने से हमारे शरीर को शीतलता प्राप्त होती है। शरद ऋतु के बाद वातावरण में ठंडता यानी शांति महसूस होती है, इसलिए इसमें जो सूखा मेवा डाला जाता है वो हमारे शरीर को गर्मी प्रदान करता है। जिन लोगों को दमा या फिर अस्थमा का प्रॉब्लम है उनके लिए ये खीर या फिर ये दूध काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। ये दूध पीने से आँखों की कमज़ोरी जिन लोगों को है उनकी भी कमज़ोरी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और जिन लोगों को आँखों की रोशनी का प्रॉब्लम है वो शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा को खुली आँखों से पाँच मिनट देखेंगे तो उनकी आँखों की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। शरद पूर्णिमा को कोजागिरी पूर्णिमा कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि माँ लक्ष्मी इस दिन पृथ्वी पर वास करती है और कौन जाग रहा है, ऐसे ही को जागृति जो जाग रहा है उसके घर में माँ लक्ष्मी का सदैव वास बना रहता है। उस घर में पॉजिटिविटी हमेशा बनी रहती है, साथ ही साथ उस घर में धन की कमी कभी महसूस नहीं होती। इसीलिए इस रात को जाग कर खीर का प्रसाद भगवान के लिए बनाया जाता है और इसे चंद्रमा की शीतल छाया में रखकर इसके औषधि गुण को भी दूध में समाविष्ट किया जाता है। साथ ही इस दूध को पीने से जो फायदे मिलते हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं जब इसे चांदी के बर्तन में रखा जाता है। और अगर चांदी का बर्तन ना हो तो इसमें इस दूध में चांदी का चम्मच डालकर इसे चंद्रमा के प्रकाश में रख दीजिए और सुबह ये खीर ग्रहण कीजिए। आप लोगों को इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अगर आप लोगों को आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शरद पूर्णिमा की ढेर सारी शुभकामनाएं।